Welcome back to my YouTube channel Linguistic and Literature Notes. In today's video we are going to discuss about John Swales model of genre analysis. John Swales का जो मॉडल था genre analysis का, वो एक इन्फ्लुएंशियल फ्रेमवर्क है। किस चीज़ के लिए? कि हम जॉनरा को एनालाइज करें उसके एकेडमिक और उसके प्रोफेशनल कम्युनिकेशन में। इसके अंदर जो हमारे पास की कंपोनेंट्स हैं वो जॉनरा और genre analysis है। फर्स्ट ऑफ ऑल जॉनरा क्या होता है? वो कैटेगरी ऑफ कम्युनिकेटिव इवेंट जिसके अंदर हमारे पास शेयर्ड पर्पस होते हैं, स्ट्रक्चर होता है और लिंग्विस्टिक फीचर्स होते हैं, उसे हम कहते हैं जॉनरा। ठीक है, क्या होता है? वो कैटेगरी कम्युनिकेटिव इवेंट्स की जिसके अंदर शेयर्ड पर्पसेस, स्ट्रक्चर्स और लिंग्विस्टिक फीचर्स होते हैं। और जॉनरा एनालिसिस किसे कहते हैं? जॉनरा एनालिसिस के अंदर हम जॉनरास को एग्जामिन करते हैं ताकि उनके कैरेक्टरिस्टिक्स, पर्पसेस और जो लिमिटेशंस हैं उनके बारे में जान सकें। स्वेल्स का मॉडल क्या था? इसके अंदर सिक्स मूव्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं जो उसने नाइनटीन नाइन्टीज़ में दिए थे। फर्स्ट हमारे पास आता है establishing the territory. Establishing the territory refer करता है कि हमने इसके अंदर कॉन्टेक्स्ट का इंट्रोडक्शन देना है, उसके बैकग्राउंड के बारे में बात करना है और जो प्रीवियस रिसर्च है ना उसके बारे में। Then हमारे पास आता है एस्टैब्लिशिंग अ नीशे का क्या मतलब है कि हमने रिसर्च के अंदर स्पेस और गैप रखना है। ऑक्यूपाइंग the नीशे यानी कि हमने एक क्लेम, एक आर्गूमेंट, एक सॉल्यूशन प्रेजेंट करना है। इसके अलावा हमने क्या प्रेजेंट करना है? इसके अलावा हमने मेथडोलॉजी, प्रोसीजर्स और रिजल्ट्स वगैरह के बारे में बात करनी है। Anticipating and addressing counter argument, क्या मतलब है इसका? क्या किस चीज़ को रेफर करता है ये? कि हमने अपने पोटेंशियल ऑब्जेक्शंस को रिस्पॉन्ड देना है। रीइंफोर्सिंग the claim यानी कंक्लूड करना है, ठीक है, अपने मेन आर्गूमेंट्स को। Then हमारे पास है कार्स यानी create a research space model, ये भी नाइनटीन नाइन्टीज़ में ही है। फर्स्टली हमारे पास है क्लेमिंग सेंट्रलिटी यानी कि अपने रिसर्च का जो सेंटर है, जो टॉपिक है, उसको इंट्रोड्यूस करवाना है। मूव टू मेकिंग गैप यानी कि रिसर्च के गैप को आइडेंटिफाई करना है। Then हमारे पास आता है move three announcing principal objectives, जिसके अंदर हमने अपने रिसर्च का जो पर्पस है, जो क्वेश्चन है, ऑब्जेक्टिव्स हैं, वो बताने होते हैं। Genre analysis steps, firstly हम जॉनरा को कैसे एनालिसिस करते हैं? आइडेंटिफाई करते हैं उस जॉनरा को, मिसाल के तौर पर रिसर्च आर्टिकल, प्रपोजल वगैरह। एनालाइज the communicative purpose, उसका कम्युनिकेटिव पर्पस क्या है, इस चीज़ की एनालिसिस करना। हमारे जो नेक्स्ट मूव हैं, जो नेक्स्ट स्टेप हैं, उनको हम आइडेंटिफाई करते हैं। जो टोटल जो ओवरऑल मूव्स हैं, ओवरऑल स्टेप्स हैं, उनकी आइडेंटिफिकेशन। Then आता है एग्जामिन लिंग्विस्टिक फीचर्स, जैसे vocabulary, grammar, tone, style etcetera. Then है कॉन्टेक्चुअल फैक्टर। कॉन्टेक्चुअल फैक्टर कौन से होंगे? कि हमारे ऑडियंस का रिस्पॉन्स कैसा है, हमारा डिसिप्लिन कैसा है, ठीक है, इस टाइप का। देन हमारे पास आता है इम्प्लीकेशंस। हम इसके अंदर अपने जॉनरा के कन्वेंशंस यानी जो उसके रूल्स हैं उनको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं ताकि हम एक इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन कर सकें। जॉनरा एनालिसिस हमें टीचिंग और लर्निंग के बारे में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देता है। हम अपने जॉनरा के जो लिमिटेशंस हैं उनको रिकग्नाइज़ करते हैं। जब हम उनको रिकग्नाइज़ करते हैं तो हमें एक स्ट्रैटेजिक कम्युनिकेशन का पता चलता है। इसके लिमिटेशंस क्या होंगे? ओवर सिंप्लीफाई करता है ये कॉम्प्लेक्स जॉनरा डायनामिक्स को। इसका फोकस होता है एकेडमिक जॉनरा पे बहुत ज़्यादा। थर्ड क्या है कि ये कल्चरल और जो डिसिप्लिनरी वेरिएशन हैं उनको इतना ज़्यादा वैल्यू नहीं देता है, उन पर इतना फोकस नहीं करता। तो ये जो स्वेल्स का मॉडल था ये इन्फ्लुएंशियल तो है जॉनरा एनालिसिस में, लेकिन इसके कुछ लिमिटेशंस भी हैं। ये हमें एक सिस्टमेटिक अप्रोच देता है ताकि हम कम्युनिकेटिव जॉनरास को समझ सकें, ताकि हम कम्युनिकेटिव स्ट्रैटेजीज़ को और ज़्यादा इफ़ेक्टिव बना सकें। ये हमें ऐसा इन्फॉर्मेशन देता है।